kark rashi 2023 January का महीना किस प्रकार व्यतीत होगा, तो आइए जानते हैं कर्क राशि वालों के लिए क्या भविष्यवाणी निकल कर आती है, क्या प्रेडिक्शन निकल कर आता है। लेकिन इससे पूर्व भी मैं अपने सारे प्रिय श्रोतागणों को बता देना चाहती हूँ कि हम जो भी प्रेडिक्शन लेते हैं वो चंद्र राशि के हिसाब से लेते हैं। That is आपकी जन्म पत्रिका के हिसाब से जो आपकी राशि निकल कर आती है हम उसके हिसाब से प्रेडिक्शन कर रहे हैं। कृपया इसको सन साइन से कंफ्यूज मत कीजिएगा। तो आइए जानते हैं कैंसेरियंस के बारे में, कर्क राशि वालों के लिए क्या फलित निकल कर आता है जनवरी का महीना 2023। तो कर्क राशि वालों के लिए बहुत ही उत्तम महीना है। इस महीने में किसी भी क्षेत्र में बस विजयी विजयी है। यदि बहुत समय से शादी का सोच रहे थे तो शादी फिक्स हो जाएगी। कोई शादीशुदा है उसकी फैमिली बढ़ जाएगी। बहुत ही अच्छा घर लेने का योग बना हुआ है। Shifting of house, a beautiful house, आपका अपना घर। हो सकता है इससे पूर्व जितने भी कर्क राशि के रेंट पे थे उनको एक मौका मिले, कुछ दिमाग में बात आए कि हम नया घर ले सकते हैं, तो इस महीने वस्तुतः वो आप कर सकते हो। वो घर भी आपके लिए बहुत फ्रूटफुल होगा। कार्य क्षेत्र में उन्नति है, स्टूडेंट्स लाइफ में उन्नति देखते हैं, बिजनेस में उन्नति देखते हैं और घर की जितनी भी रिलेटेड बातें होती हैं उन सब में हम उन्नति देखते हैं। तो बहुत ही सुंदर महीना है। ऐसा कुछ खास नहीं है जो मुझे कर्क राशि वालों को बताना हो। प्रभु की कृपा से और आपके उन कर्मों से जिससे आपने प्रभु को प्रसन्न चित्त आनंद किया है, उसके परिणाम स्वरूप वो आपको ये सुखद समय दिखाएंगे। तो प्लीज सुख में प्रभु के उस प्रेम को मत भूलिएगा, क्योंकि उन्होंने ही प्रेरित करके अच्छे कर्म करवाए। कर्म हमने किए ऐसा अभिमान भी हम में से किसी को कभी नहीं करना चाहिए, क्योंकि प्रेरणा देने वाले वही हैं। लेकिन इसको इस बात से कभी रिलेट ना करें तो फिर बुरे कर्म भी वो कराते। नहीं, बुरे कर्म मैं करवाता है, मैं, अहंकार। अहंकार प्रभु का दिया नहीं है, अहंकार इस शरीर के साथ उत्पन्न होता है। प्रभु का दिया है विवेक। विवेक से, विवेक में वो सिर्फ एक अच्छी प्रेरणा डालते हैं कि तुम किस प्रकार शुद्ध हो सकते हो, किस प्रकार अच्छे कर्मों को परफॉर्म कर सकते हो। और जो मैं है जिससे हम बुरे कर्म करते हैं वो अहंकार से पैदा होता है। ऐसे ही अगर आप शुभ कर्म भी मैं को बीच में रख के करोगे कि मैं कर रहा हूं या मैं कर रही हूं, तो वो भी अहंकार द्वारा ही कराए जाते हैं। इसीलिए वो छोटे परिणाम के होते हैं, समय के लिए, थोड़े समय के लिए सुख आता है फिर चला जाता है। लेकिन जब आप इस भाव से अपने वो अच्छे कर्म करते हैं कि प्रभु ने हमसे करवाया और हमने प्रभु को ही अर्पित कर दिया, तो ऐसा सुखद समय जो आपका इस महीने आया है, हम देखते हैं कि वो व्यतीत होता है लोगों के जीवन में, लंबे समय के लिए आता है। तो ये जीवन में बहुत ही अच्छा समय आपका व्यतीत होगा इस महीने। ऐसा कुछ खास नहीं है जो मुझे आपको बताना पड़े, उल्टा आप लोगों को एडवाइसेस दे सकते हैं। तो कुछ भी नया करने का मन हो इस महीने कर सकते हैं। बहुत ही शुभ समय है, बहुत ही शुभ शकुन नजर आते हैं।
गो फॉर इट. आपको पहले से ही बधाइयाँ इस महीने की, बहुत बहुत खुशियां जो आपको मिलेंगी उनके लिए। आ जाते हैं हम हेल्थ पे, तो हेल्थ भी आपकी बहुत अच्छी नजर आती है। सूर्य भगवान की उपासना करेंगे तो आपका ये महीना और अति सुंदर हो जाएगा। सूर्य भगवान प्रभु के नेत्रों से, नारायण के नेत्रों से आए हैं, तो अगर आप चाहें तो सूर्य भगवान की भी अल्टीमेट सोर्स कौन है? नारायण। आप नारायण की शरण में जाइए और देखिए कि आपका जीवन कितना सुखद हो जाता है। तभी तो हम बोलते हैं सूर्य नारायण। ऐसे तो सब कुछ ही प्रभु के अंदर से ही आया है, पर सूर्य को हम नारायण भी कहते हैं क्योंकि नारायण ही सूर्य के रूप में हमारे पास रोज सुबह आते हैं और जाते हैं और हमें बताते हैं कि मैं प्रत्यक्ष भी हो रहा हूं, तो मुझे देख सकते हो। तभी तो हमारे सनातन धर्म में उनको जल प्रदान किया जाता है, ठीक है। तो सूर्य भगवान की आराधना करने से आपका ये जो प्रसन्नता का समय और डबल होगा और आने वाले अगले महीनों में भी आपको इसका फायदा होगा, वो आप कीजिए। सुबह उठ के उनको अर्घ्य दीजिए, उसमें रोली मिला के भी दे सकते हैं, ओम सूर्याय नमः बोल सकते हैं, गायत्री मंत्र का जप कर सकते हैं और ये महीना आपके लिए बहुत सुखद व्यतीत वैसे ही हो रहा है। मेरी यही प्रार्थना है कि इस महीने में इन सुखों में आप अपने प्रभु को और याद रखें, स्पिरिचुअली अपने ज्ञान को और बढ़ाएं और यूं ही आने वाला समय भी आपके लिए बहुत ही मंगलमय हो। धन्यवाद।